Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में इतिहास से जुड़े एक और किले के बारे में जानते हैं, जिसका नाम है विजयगढ़ का किला। इस किले को कई नामों से जाना जाता है, जैसे नौगढ़ किला, चुनार किला, अगोरी किला, नैनागढ़ किला, चंद्रकांता का tilashmi kila और भी कई नामों से जाना जाता है। तो जानते हैं इस किले के बारे में। सो let us start. ये किला भारत का एक ऐतिहासिक किला है, जो काफ़ी प्राचीन विरासत और अनमोल धरोहर है। ये किला लगभग पाँच हज़ार वर्षों से इतिहास का गवाह रहा है। ऐसा माना जाता है कि इसका इतिहास महाभारत काल से भी पहले का है। ये किला उत्तर प्रदेश के shonebhadra जिले में स्थित है, जो एक समय में हिंदू शक्ति का केंद्र था। इस किले में आज भी उनके अवशेष देखने को मिलते हैं, जिस पर कई महत्वपूर्ण चित्र बने हुए हैं। यहाँ पर विक्रमादित्य का बनवाया हुआ भतृहरी मंदिर है, जिसमें उनकी समाधि है और इस किले में मुगलों के मकबरे होने का भी साक्ष्य मिलता है। इस किले में मिले अवशेषों से पता चलता है कि इस पर कई राजाओं का शासन रहा होगा। इस किले पर महाभारत काल के सम्राट कालयवन और उज्जैन के प्रजापति सम्राट विक्रमादित्य, हिंदू धर्म के सम्राट prithviraj chwhan से लेकर akabr, शेरशाह सूरी जैसे शासकों ने शासन किया है। इस किले को किसने बनवाया, इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता है। ऐसा माना जाता है कि महाभारत काल के बाद का समय सम्राट विक्रमादित्य का था। उनके बड़े भाई राजा भतृहरी संन्यासी बनने के लिए चले गए थे। भतृहरी गोरखनाथ के शिष्य थे। जब भतृहरी ज्ञान लेने के बाद चुनारगढ़ वापस आए और तपस्या करने लगे, तब उस समय इस स्थान पर घना जंगल और कई खतरनाक जानवर थे। इन सभी से सुरक्षा करने के लिए उनके भाई विक्रमादित्य ने भतृहरी के लिए इस स्थान पर किला बनवाया और यहीं पर भतृहरी की समाधि आज भी है। चुनारगढ़ की धरती पर अनेक तपस्वियों ने तपस्या किया है। ये किला भतृहरी की साधना और भगवान बुद्ध की योगी नैना योगिनी का गवाह है। नैना योगिनी के कारण ही इसका नाम नैनागढ़ भी है। इस किले ने अनेक उतार चढ़ाव देखे हैं और समय के साथ साथ बदलते शासकों ने अलग अलग शैलियों में अपने ज़रूरत के हिसाब से कई निर्माण कार्य भी करवाए हैं। यहाँ पर कई पुराने मंदिर, लाल पत्थरों के स्तंभ, शिलालेख और कई चित्र, मूर्तियाँ और सबसे प्रसिद्ध बारहमासी तालाब है जो कभी नहीं सूखते हैं। आज भी इनमें पानी भरा हुआ है।
इन तालाबों के बीच में एक रंग महल है, जिसके अवशेष आज भी हैं, जो देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। इनकी दीवारों पर सुंदर नक्काशियाँ की गई हैं। इस महल को राजकुमारी चंद्रकांता का महल माना जाता है। इतिहासकारों का मानना है कि इस प्रसिद्ध किले का दोबारा निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था, जिसकी चारों तरफ ऊंची ऊंची दीवारें मौजूद हैं, जहां से सूर्य अस्त का नज़ारा बहुत सुंदर लगता है और यहाँ पर सूर्य धूप घड़ी, विशाल कुआं के साक्ष्य मौजूद हैं। वर्तमान समय में इस किले को अत्यधिक प्रसिद्धि बाबू देवकीनन्दन खत्री के द्वारा रचित प्रसिद्ध तिलस्मी उपन्यास चंद्रकांता संतति के कारण मिली है। उन्होंने इस पुस्तक में इस किले को तिलस्मी और जादुई बताया है, जिसमें कई रहस्य आज भी छुपे हुए हैं। एक समय जब भारत में अंग्रेज़ों के कंपनी का शासन था, उस समय विजयगढ़ किला वारेन हेस्टिंग्ज का निवास स्थान था, क्योंकि उस समय ये किला सैनिकों को बसाने के लिए किया जाता था। यहाँ पर आज भी यूरोपीय लोगों के कब्रगाह और गिरजाघर के साक्ष्य मिलते हैं। तो ये थी इतिहास से जुड़े एक तिलस्मी किले के बारे में कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.